डेखें, आज जो इशू आना सबसे पहले तो मैं आप सभी लोगों से हात जोड की विंती करती हूँ कि प्लीज ये जो भी हो रहा है उसमें आप अपशब्द मद प्रयोक कर ये दलित के लिए या किसी भी religion के लिए या किसी भी धर्म के लिए या किसी भी जाती के लिए क्योंकि जो विरोधी है वो लोग यहीं चाहते हैं हमें नहीं पता कि यह जो आग लग रही है जो दंगे करवा रहे हैं वो डलित के गुटों में छोड़े गए कुछ पेड़ क्या कहते हैं अभिशेक जी तो मुझे नहीं लगता कि हमें हमें बाटना चाहिए और यह जो खाई जो लकीर जो खीची जारी है उसको और बढ़ाना चाहिए तो मैं आप सबसे नम्र विनंद्धी करती हूँ कि आप कमेंट बॉक्स में एक भी अप्षब प्लीज हमारे दलित भायों के लि अप्षब प्लीज है एट्रोसिटी का उसमें उन्होंने यह कहता कि पहले कोई भी कम्प्लीन करता है कोई भी दलितिया SC ST तो उस पे तुरंती मतलब कि गिरफतारी हो जाती थी तो उन्होंने यह कहा सुप्रीम कोट ने इतनी सी बात कही कि अब गिरफतारी से पहले चानब अपना प्रोपोगेंडा चलाया ग्राउट प्रोपोगेंडा उन्होंने क्या चलाया मैंने आज कुछ दलितों से भी बात करी कि जो अगर चलती होती तो राम मंदिर 4 साल पहले बन गया होता जो मैंटर सुप्रीम कोट में उसमें कोई हस्तक्षिप नहीं कर सकता है हां कोई अपील करना चाहता है वो एक अलग बात हो गई है लेकिन सुप्रीम कोट के डिसीजन में कोई वो नहीं कर सकता है तो इन्हों ने ये प्रॉपोगेंडा चलाया जो मुझे पता चलाया ग्राउंड से और जिस जो मैंने तफ्तीश की है कि रिजर्वेशन के खिलाफ मोदी जी जो SCST का जो रिजर्वेशन है वो बंद कर रहे है इसलिए आपको भीड में शामिल होना और आपको अमारे साथ ये आंदोलन करना है एक्चुली आंदोलन का किसी को कुछ पता भी नहीं था अब ये प्रॉपोगेंडा ये था कि पहले तो रूमर स्प्रेड करो फिर पैनिक लोग है टपोरी लोग है उनको छोड़ दो और बाकी वो सब करेंगे जो भीमा कौरे गाओं में हुआ ये वही हो रहा है भीमा कौरे गाओ वाला ही ये रिपीट हुआ है अब मैं आपको इसमें बता दू कि आज दलित के इंसा में देश जल गया साथ लोगों की मौत हो अब ही तो दो दिन पहले हम सब लोगों ने अपनी मेंद की कमाई से 31 तारीक से पहले अपना टैक्स भराया है कि इन जैसे गुंडे कभी जाट सेना की रूप में कभी मराठा सेना के रूप में अलग अलग गुरज़र सेना पता नहीं कौन-कौन सी सेना ये बनाते एक-एक सेना पती जिनको पीछे के दर्वाजे से सुटके से भरके आ जाती और फ्रंट गेट से ये सेल्फ प्रोक्लेम लीडर बनके निकल जाते और हर जगे दंगाई दबंगाई गुंडाई करते हैं अब इसमें न मैं आपको एक बता दू कि बहुत सारे लोग मैं आपको सच्चा ही बताना चाहती हूँ कि बहुत सारे ये जो बड़े बड़े लोग है जो सेल्फ प्रोक्लेम लीडर भी बन गए इन सबके ट्वीट्स आये सामने अलपेश्ट हाकूर का ट्वीट है मैं सबके पढ़के बताऊंगी शैला रशीद का है हार्दिक पटेल का है राहूल गांधी का है और है जिगनेश मिवानी का इन सारे ट्वीट्स में एक बात कॉमन क्या है पता है आपको इन सारे ट्वीट्स में एक बात कॉमन ही है कि किस भाजपा करती भाजपा ने तो हर कोशिश कर ली प्रॉपोगेंडा किसके वो सबको पता चल रहा है चौदा स्टेट्स में आप लोगों ने अपनी गुंडाई दिखा दी अब मैं एक एक के आपको ट्वीट पढ़के दिखाती हूँ क्योंकि काफी लोग शायद ट्वीटर भी नहीं होंगे जो ट्वीटर में वो तो जानते ही हो पर अगर उनके ध्यान से ये बात रहे गई हो तो मैं आपको बता दू कि राहुल गांदी ने क्या ट्वीट किया राहुल गांदी लिखते है कि दलितों को भारतिय समाज के सबसे नीचले पाइदान पर रखना RSS और भाजपा के डीने में हैं जो इस सोच को चुनोती देते हैं उसे वे हिंसा से दबाते हैं हजारु दलित भाई बेनाथ सडकों पर उतर कर मोधी सरकार से अपना अधिकार की रक्षा की मांग कर रहे हैं हम उनको सलाम करते हैं मतलब ये जो बंदा है राहुल गांदी ये पप च雇से राहुल गांदी को बताद्यू कि हमारे ड 헤एने पे तो आप लोग जाओ ही मत क्योंकि हमारा डेने तो हिंदूस्तानी है जो ड Dubya हिंदूस्थान के लिए वफदारी निभाता है रहा सवाल आपके DNA का तो आप तो होई mixed breed ठीक है तो आपके DNA आप संभाल लो आपकी जो वफादारी इटली के प्रती या बाकियों के प्रती है वो आपके हिंदुस्तानियों के प्रती कितनी है वो सब दिखाई देता है अब आप बहुत जादा हिमायती बन रहे हो जिस बाबा साहिब को आपने कभी भारत रत्न नहीं दिया 60 साल आप लोगोंने सरकार चलाई उनको भारत रत्न नहीं दिया आज आप बड़े उनके followers बने घूम रहे हो बाबा साहिब की तस्वीर आपने संसित भवन में नहीं रखी लोग सबा चुनाव में हराने की पूरी कोशिश करी बाबा साहिब को दो बार और बाबा साहिब का नाम आज आप राजनीतिक अपनी राजनीतिक रोटिया सेखने के लिए इस्तमाल कर रहे हो हद्य मतलब दोगले पन की इतना दोगला पन बड़ा दुख होता है आज मुझे इतनी हो रहा है कि पता नहीं ये देश कहां जा रहा है क्या कर रहे है हम लोग ये राहूल गांदी लिंगयात को अलग करनी की बात करता है अपने आपको जनोई धारी परम शिववक्त हिंदू कहता है और फिर शिववक्त लिंगयात को हिंदू कम्यूनिटी से अलग करनी की बात करता है दलीतों के लिए ये बार-बार आजाता है ये राहूल गांदी जिसका इतिहास रहा है कि जो कभी हिंदू की नहीं हुए मैं आपको आख़े बताऊंगी कि कांग्रेस के सार्षन में दलीतों पर कितने अत्याचार हुए। इत्रासिटी हुई। उन लोगों को कितना परेशान किया गया हूँ वो मैं आपको आगे बताऊंगी। अब इसके बाद मैं आपको बताती हूँ जिगनेश मेवानी एक तो इतना बत्तमीज बंदा है ये इसको बोलने की तमीज तक नहीं है इस मेवानी को ये है ना इसकी जो हरकत है ना वो सड़क चाप गुंडे टपोरी मवाली नहीं होते हो भी इससे जादा अच्छी भाशा उ सुवर है ये ऐसा बोला मुझे खुद को ये शब्द यूज करना अच्छा नहीं लगता है पर ये घटिया लोगों की जब बात करती हो और इनकी सच्चा ही बतानी पड़ती है तो ये लोग जो शब्द इस्तमाल करते हों बोलना भी बहुत जरूरी है तो ये बंदा कहता ह है कि भाजपा वाले सुवर है इसकी सोच इतनी घटिया है इस बंदी की जिसकी गंदी सोच होती न उसके जुबान से गंदे शब्दी निकलते हैं अब ये कहता है कि राम विला इसने एक भी ट्वीट ये तो नहीं करा शांती बनाने का किसी का ट्वीट नहीं है ये सब बहु चापलू सी मत करो बात अच्छे लगने की नहीं है बात है इस चुकादे से दलितों का अच्छा नहीं होगा अब पहले तुम्हें जिगनेश मेवानी को ये जवाब दे दू कि तुम अगर सेल्फ प्रोक्लेम दलित ठेकेदार बनके बैटे हो तो तुम्हारी जो ये और राम नम्मी के बाद 200 से जादा दलित लोगो Unterstützung पर अत्याचार हुए कहां थे जिगनेश मेवमती जो बड़े दलितों के हिमायती बंते नहीं इस पिरते है इनको इतने दोगले है इनको दलितों से कुछ लेना देना नहीं है इनको किसी और जाती से भी कुछ लेना देना इनको सिर्फ अपनी राजमीतिक रोटिया सेखनी और मैं जिगनेश मेवने को बाइदवे कह दू कि वडगाम की जिस सीट से लोगों ने तुमको चुनके भेजा है न विधायक और जब तुम कह रहे थे न कि मैं विधान सभा जाके मोदी की पूछ दबाऊंगा और विधान स दिन मेंसे 27 दिन विधान सभा चली गुजरात विधान सभा की में बात कर रहे हूं उसकी सत्ताइस दिन मेंसे 10 दिन ये बंदे ने अटेंडेंस भरी है मतलब जो बंदा 50% भी 50% भी जिसकी अटेंडेंस नहीं विधान सभा में जो MLA तो बन गया पर अपनी जिम्मेदारी यह विदान सबा में जाकर लोगों की बाते नहीं पहुचा रहा है वहां पे, यह कर रहा है राजनी थी, पता है कैसे, कभी पोना चला जाएगा, बीमा कौरेगाव का कांड करके आ जाएगा, कभी दिल्ली चला जाएगा, वहां पे चक्का जाम करके आ जाएगा, यहां पासे इसको चुनके बेजाए वहाँ पे इसकी 50% अटेंडेंस में विदान सभा की बैठकों में और ये बंदा जनहित की बात करता है जिसकी लेंग्वेज इतनी घटिया है जो इतनी घटिया भाशा में बात करता है जो मतलब देश के प्रधान मंद्री के लिए इतने अपश को पीछे लेके आ रहा है ये बैकवर्ड कर रहा है अपनी कम्यूनिटी को और इसको जो सपोर्ट कर रहे है वो लोग सुनो अच्छे से आप है ना गलत इंसान क्यों आप पहले तो जाके जिगनेश मेवानी को सवाल करू क्या आपको हमने चुना है विदान सभा में क्यों नहीं जा रहे हो आपकी अटेंबिंस 50 परजेंट भी निहीं आप क्या कर रहे हो आप क्या हर जगे हर केजरिवाल की तरह केजरिवाल जैसे एक स्ट्रेट लेके बैढ़ गया था उसमें दिली में द्यानना देखिपूरे हिंदुस्तान में ब्रहमन करा या तक कि पाकिस्ता लोगों कुछ नाते हो जब ऐसे लोग चुनके आते हो यह葉 हर जगे तोड फूर गंगा बार-बार यह कहता है सड़क जिस पर अत्याचार हुआ था जिसने उसको मारा था उसको जेल तक हो गई है वो अभी जेल में सजा काट रहा है ठीक है यह है गुजरात का कानून यह है गुजरात का लॉइन ओडर कि उस बंदे को जो भी है दलिद भी हिंदू ही है इसलिए माफ करके आप हर मुद्दे को द ले सब्क हर ना यह रहास दवाल की बात कर रहा है तो यहीँ बन्दा चापल că उसी तो खुड सो के कॉंगरेस कांग्रेस की गोध में जाके बैठा है इसने बोला कि मैं आपक्स चुनाव लड़ा ये खुझ की कांग्रेस को पूरा समर्थन करता है हर बार ये भाजपा के Mrister में जा जा कि आतंक मचा के आता इसको पस्ची मंगाल में इसको कुछ नहीं दिखता, कहराना में पूरे, पूरा साफ कर दिया कहराना, हिंदू का कोई घर नहीं बचा, वहां से उनको भगा दिया, जिसमें दलित नहीं है, हिंदू में सब आ गए, ये दलित दलित करता है, जब मैं हिंदू की बात करती हूं, उसमें सारे आ गए, सब कुछ आ गया, उसमें हर एक कास्ट आ भी, ये बंदा खुद जाके चापलूसी करता है, राउल गंदी की गोद में जाके बैठा और ये बकवास करता है, और इसकी लेंगवेज तो आप देखो, लब इतना घटिया बंदा है कि मेरे सामने जिस दिन य इस तरह की बत्तमीजी करेगा ना, इसको जूते पढ़ने वाले है, अब इसके बाद मैं आपको बात करती हूँ, अलपेश ठाकूर की, ये ठाकूर समाज का सेल्फ प्रोक्लेम लीडर है, बट ये अलपेश ठाकूर ये कहता है, सुनना इसका ट्वीट आप जाके देख ले हैं, और पत्थर बाजों पर पैलेट गन टो क्या, जो मेजर गोगोई ने किया था ना, वो करना चाहिए, और उन पर पैलेट गन बकाईदा चलानी चाहिए, हमारे सीपाई feeds वाँ पर मरने के लिए नहीं जाते या उनके पत्थर खाने के लिए धानिक मांगे लेकर शांती पोर्ण भारत बंद कर रहा है थो उन पर अंधादून करना कितिना जायज है अंधादून फाइरिंग कौन कर रहा है कि बता हूं नाम किसा इस बन्देगा यह से विल्ट ऋभा पकड़ा गया बले कोई भी पार्टी से हो, मुझे नहीं पता वो कौन सी पार्टी से है, किसका गुंडा है भगवान जाने पर इस राजा चोहान ने अंधादुन फाइरिंग करी और तीन लोगों को अपनी गोली से मार दिया ठीक है, अब ये बात करता है, तो क्या पुलीस बैठे बैठे तमाशा देखेगी, तुम लोग आंदोलंग के नाम पर विचारे आम जनता को परिशान कर रहे हो, आम जनता परिशान हो रही है, बच्चों तक को भी तुम नहीं छोड रहे हो, और फिर पुलीस हाथ पर हाथ र बॉर्डर पर भेजो पत्थरबाजों के बीच में, इनको इनकी ओकात तो पता चले, इनको पता तो चले हकिकत क्या है, फिर से दलीत को भूल गाए क्या बीजेपी दलीतों को आतंकवादी समझते हैं, किसने समझा दलीतों को आतंकवादी, कौन कहता है दलीतों को आतंकव सब्सक्राइबने सब्सक्राइब अब एपटा इसकी बात सुनो हार्धिक पटेल कम एपको ट्वीट बता रही हूं हार्दिक पर्चिपल को बता दू गुझरात ईलक्शन ईलेक्शन हो गया थैसे हार्दिक प्रद करता है और अनध जो आंदोलन कर रहे है रिजर्वेशन की बात करता है यह मंदम अंदोलन की बात करता और अन्ना जो आंदोलन कर रहे है रिजर्वेशन की खिलाफी उस आंदोलन में अन्ना को मिलने भी जाता है कितना डबल स्टांडेड है इस बंदे का यह बंदा सड़नली गुजरात का इलेक्शन खतम होने के बाद मुझे लगता है सारे बेरोजगारों को की पता चली तो उसके बाद इन लोगों के प्रोफोगेंडा स्टार्ट हो गए इस बार कौन बना दलित थोड़े दिन पहले राजस्तान में बाइपॉल से तब पदमावत के नाम पर करनीशित सेना को पूरा वो कर लिया और पूरा वो हाईजैक कर लिया करनी सेना की जो से पिराकरन लाना जरूरी है ठीक है भारतबंद का एलान हुआ भारतबंद करो एक तरीका होता है प्रोटेस्ट करने का यह दंगाई गुंडाई दबंगाई यह नहीं चलती है आम जंता सफर नहीं होगी आप कहीं भी करोडों की प्रोपटी को नुकसान पहुचा रहे हो जो इस हारदीक पटेल ने गुजरात में किया 14 लोग मारे गए आज 7 लोग मारे गए कौन है उसका जिम्मेदार कौन भरेगा यह भरपाई पब्लिक प्रोपटी करोडों की फूप दे तुम लोगोंने कौन करेगा यह राजद्रों का मुकदमा चल रहा है यह हारदीक पटेल और यह बात करता है आउकात की अपनी आउकात तो देख ले पहले तु अपनी आउकात देख दो ठके की आउकात निये तेरी दो साल में इतना पैसा बना लिया कैसे शौटकट अपना है जिस बहन के लिए तु लड़ रहा था आरक्षन की भीक मांगने निकला था उस बहन क के नंट जीलगी शादी में करोड़ो की करोडो का खर्चा कर दिया वह अवकात की बात कर रहा है तुम लोक जो अहांट यह बिचारे गड़ीलों के लड़ाए लड़ते अैसे अमीर बन रहे हो ऐसे शौटकट अपना रहे हो कांग्रेस की गोऑ जा चांके बैट रहे हो इन सब की पैटरन एक है यह एक ही पैटरन से काम करते है भाजपा के राज में पहली बार भारत बंद बन उए जबकि मैं इसको बता दूँ के बीमा का औरे गाओ पार्टीदार यह आंदोलन पास अनामत आंदोलन समीटी के लोगों ने जो यह गुजरात में कर रहा था ठीक ह और किती भी बार तुम लोग ने अभी चार साल में कई बार भारत बंद करें ठीक है जनता ने भारत बंद का एलान दिया है मतलब अब यह इसमें हमायती कॉंग्रेस की कर रहा है यह क्या बोल रहा है कॉंग्रेस राज में भाजपा भारत बंद का एलान करती थी जनता नहीं म मैंने कब कॉंग्रेस को समर्थन किया मैं कहां कॉंग्रेस में हूं मैं कहां चुनाव लड़ा यहां पे कॉंग्रेस कॉंग्रेस करता रहता है बंदा मूर को किसको समझता है यह कॉंग्रेस की गोद में जाके बैटे है यह जब प्रॉपोगेंडा पूरे करते हैं इनको दलीत जरूरत है तो आप लोगों को दलितों को गालिया बकने की तो राम जी पर ठूपकर चपल मार रहे हैं तो कौन भुखतेगा भगवान सबके हिसाब करता है इनका भी हिसाब होगा जो गलत कर रहा है उनका होगा लेकिन मैं इतना कहती हूँ कि नफरत अगर हम भी कि यही वह लोग चाहते है और फिर कल को यह लोग कोंग्रेस आजाएं तो अलग कर देगी जैसे जेनों को अलग कर दिया था लेंखिस से दलीत को अलग करने की बात करें और इनकी वोट बैंक करेंगी क्योंकि इनको पता है मुसलिम बोट अब इनके इतने रहे नहीं है माय करते हैं यह हो गई हर्दिक पटेल की बात अब आते हैं इन सब के सरदार राहुल गांदी और फुप पपू और रॉल विंची और फुप इटालियन यह बंदा कहते हैं कि दलीतों को भारतिय समाज के सबसे नीचले पाइदान पे रखा हुआ है अच्छा मैंने राहुल गंदी की बात कर लिया इम सो सॉरी फॉदर अब बात करते हैं शैला रशीद की पहले बात तो यह शैला रशीद को बोलने का हकी नहीं होता उसको बोलो तुम सिया सुननी वाले अपने मैटर निपटा ल करना भी मत दूसरी बार शैला रशीद सुन ले कि तुम्हारे में कास्ट होती है वारा बड़े ही सब्विय सीधे साधे अच्छे लोग होते व्यापारी लोग होते काम धंदे वाले लोग होते वारा की कभी मैंने कोई बात सुनी नी और हमारे गुजरात में तो वारा काफ जातन कर लो आप लोगों की इजद की इजद बच जाएगी क्योंकि इन लोगों की वजह से आपके इजद पर आँच आती है तो शैला रशीद को मैंने जवाब दे दिया क्योंकि आ भी हमारे दलीत वाले लिंग्याइत वाले मैटर पर बोली थी तो मैं आभी ये कह रही आपका जिस तरह का नेचर है आप इतने श्रांगती प्रिय तो हिंदुईजम और हिंदुत्व बहुत ही श्रांगती प्रिय रिलिजिन है तो आपको वो सम्मान मिलेगा अब यह बोलती है I am not a I am a non-dalit yes शैला रशीद I am also non-muslim I support भारत बंद I support वोराज क्योंकि वोराओं की हलत खराब करके रखी हुई यह आप लोगों ने against the delusion of SCST act atrocity against dalit are real and thriving as Una Rohit Vemula Saharanpour showed us मतलब यह अभी उना वाला केस दिखा रही है उना वाले केस में already उसको सजा मिल गई है और by the way वो dalit है नग logic ask the बात में है फिर इंदू है फिर यह बात करें रोहुट वेमूला की रोहुट वेमूला की certified 110 नोट छोड कर गया अपनी मौत के एक दलित लड़के का मडर हो गया चीक है यह कह रहे कि उस बंदे ने बोले कि घोड़ा रखा था और उसने घोड़ा रखा इसलिए उसको मार दिया गया यह भावनगर के जो एसलिए उसका स्टेटमेंट आया है पूरी शिनाक्त की गई है यह हर जेगे प्रोपोगेंडा करते हैं इन लोगों के प्रोपोगेंडा इतने नीजी दुश्मनी की वजए से इनके आपसी लोगों में टक्रार हुई है और वो बंदा मारा गया है इसको इन्होंने पूरा दल कान खोल के सुन लो और अपनी अवकात में रहो अभी मुफ्त खोरी में पल रही हो थोड़ी पढ़ाई वड़ाई कल रहो जंतर मंतर पर बाद में बैठो 75 प्रतिशर्ट अटेंडेंस से तुमको प्रॉबलम है तुम अपनी पढ़ाई नहीं करती हो कॉंडम्स लेके बैग कि एज हो गई है अभी भी मुफ्त खोरी में पल रही हो हमारे पैसो पर इसलिए नहीं दे रहे कि तुम यह सब करो पहला अपनी पढ़ाई पूरी करो अपनी ऑकात बना लो जी हां तुमारी दो टके की भी ऑकात नहीं है अपनी ऑकात बनाओ और फिर यह राजनीती करना औ करो तीनो टाइम का खाना खरिदने की ऑकात नहीं है हमारे पैसो पर पलती हो और हमसे बकवास करती हो यह मैं आपको एविडेंस दिखा ली हूँ इसमें